Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है what your crush want to say to you. तो आपके क्रश जो है वो आपसे क्या कहना चाहते हैं, किस तरीके की feelings को शेयर करना चाहते हैं, किस तरीके के मैसेजेस जो है वो आपको करना चाहते हैं। तो ये जो है एक timeless कलेक्टिव reading है। कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेंगी और कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से नहीं भी रेजोनेट करेंगी। आप उसे एज इट इज छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें, जिससे आपको सही समय पे नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप जो है कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं किस तरीके के feelings है उनके मन में और वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। पहला कार्ड आया नाइन ऑफ पेंटिकल्स। आपको एक इंडिपेंडेंट सिक्योर एनर्जी में देखते हैं। विनूशियन एनर्जी आपकी तरफ फिजिकली और इमोशनली हर तरीके से अट्रैक्शन वो महसूस करते हैं। आपको देखते हैं तो वो भूल जाते हैं कि उनके आसपास क्या हो रहा है, तो काफ़ी हद तक वो आपकी तरफ अट्रैक्टेड है। नेक्स्ट आ रहा है द लवर्स। ये पर्सन जो है वो आपके लिए डीपली इमोशनली फील करते हैं, एक पैशनेट एनर्जी भी है लेकिन रोमांटिकली भी फील करते हैं, आपकी केयर करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ सॉर्ड्स है, लीब्रा एक्वेरियस जेमिनाई की एनर्जी है। तो ये पर्सन आपको सच सच जो है वो कम्युनिकेट करना चाहते हैं, किस तरीके के उनके थॉट्स हैं आपके लिए, किस तरीके का पैशन वो फील करते हैं, किस तरीके की उनके मन में मैग्नेटिक सेडक्शन जो है वो आपके लिए है। नेक्स्ट आ रहा है द हर्मिट। ये पर्सन वर्गो हो सकते हैं, इनका हस्त नक्षत्र हो सकता है, भरणी हो सकता है, अनुराधा हो सकता है, स्वाति हो सकता है, रेवती हो सकता है। हालांकि सबसे रेजोनेट नहीं करेगा, लेकिन ये जो नक्षत्र हैं वो जो है काफ़ी ज़्यादा विजडम वाले पर्सन तो हैं ही, लेकिन आइसोलेशन वाली एनर्जी में है। उन्होंने अपनी लाइफ में बहुत सारी चीज़ों को एक्सपीरियंस किया है, तो वो धीरे धीरे ही आपकी तरफ आना चाहते हैं। उनके मन ने जो है वो आपको स्वीकार कर लिया है, लेकिन आपको वो कंफर्मेशन एक लिमिट के बाद ही देना चाहते हैं। टेन ऑफ वॉन्ड्स है। हम्म, इतना ज़्यादा वो सोचते हैं आपके बारे में कि इस तरीके की एनर्जी आती है कि आपको सोचकर वो कभी-कभी बर्डन फील करते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि यार मैं ही सिर्फ सोच रहा हूँ या ये इंसान भी मेरे बारे में ये सोचता है, तो उनको ये डाउट है। तो आपको अगर वो कभी कन्फेस करें या आ, कह सकते हैं कि कभी ऐसा जेस्चर करें तो आपको भी जो है उनकी तरफ रिप्लाई देना पड़ेगा। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ सॉर्ड्स है। तो आपके हर छोटे से छोटे मूव को भी जो है ये पर्सन हमेशा ध्यान से देखते हैं या देखना चाहती हैं, जो भी उनका जेंडर हो, और आपके ऊपर ध्यान रखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए एस ऑफ कप्स की एनर्जी है। तो एस ऑफ कप्स की एनर्जी जो है इस तरीके का कार्ड है कि ओवरवेलमिंग इमोशंस है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि उनके मन में ये डाउट है कि आप भी जो है वो उनकी तरफ इसी तरीके से सोचते हो या देखते हो या सिर्फ ये वन साइडेड है, तो ऐसी एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है डेविल, उनको ऐसा लगता है कि वो आपसे ऑब्सेस्ड हैं। इस तरीके से सोचना, एक ही इंसान के बारे में लगातार सोचते रहना, लंबे समय से सोचते रहना और ऐसी चीज़ें सोचना जो यहाँ पे कहने में इनअप्रोप्रिएट लगेंगी, तो वो उनको थोड़ा डराता भी है, क्योंकि वो ऐसे इंसान नहीं है कि वो हर इंसान के बारे में इस तरीके से सोचे। तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि वो जो है आपसे love करते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, कैप्रिकॉन की एनर्जी तो है ही। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ पेंटिकल्स। एस यहाँ पे जो है एस ऑफ सॉर्ड्स भी आया है, एस ऑफ पेंटिकल्स भी आया है। तो वो सोचते हैं कि लाइफ जो है वो क्रिएट की जाए, सॉलिड फाउंडेशन को क्रिएट किया जाए, आपके साथ जो है इन्वेस्टमेंट करी जाए, इमोशंस की भी, फाइनेंशियल्स की भी। नेक्स्ट आ रहा है टेम्परेंस, सेजिटेरियस एनर्जी है, तो काफ़ी ज़्यादा आपके बारे में सोचते हैं, बैलेंस लेकर आना चाहते हैं, जितने भी इमोशंस और पैशन है उसको जो है वो बैलेंस करना चाहते हैं। उनको ऐसा लगता है कि मैं ही जो हूँ ओवरली तो नहीं सोच रहा हूँ, तो आपसे वो एक रिप्लाई या कोई ना कोई आपका टेस्ट लेने की मतलब ए, एक कोशिश ज़रूर करेंगे, जिसमें आप जैसे रिएक्ट करते हो या बोलते हो तो थोड़ा संभल के रहना कि अगर आपको ऐसा लगता है कि वो जो है अपनी कन्फेशन, क्योंकि हर एक का इंसान का तरीका अलग होता है कि कन्फेशन करना है love को या feelings को, तो वो जो है सामने वाले को भी देखना चाहता है कि उसके मन में भी feelings हैं भी या नहीं, या मेरा ही पोपट हो जाएगा, तो ऐसी <laughs> चीज़ ना हो, ठीक है। तो ऐसा ही कुछ सोच रहे हैं। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। हम्म, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स और नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स। आपके पास जो है वो इस तरीके की एनर्जी है, आप एक ऐसी एनर्जी, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, कि आप जो है वो सब तरीके से फुलफिल्ड हो। आपको बिजनेस करना आता है, जॉब करना आता है, घर संभालना आता है, बच्चों की देख रेख करना ही आती है, आप समझदार भी हो, डिसीजन भी ले पाते हो, तो कोई ऐसी कमी नहीं है कि वो आप में निकाल पाएँ या कोई और भी आप में निकाल पाए। आप अट्रैक्टिव भी हो, कॉन्फिडेंट भी हो, तो हर तरीके से जो है वो आपको एक वाइफ मटेरियल या हस्बैंड मटेरियल की तरीके से देखते हैं और आपकी तरफ वो आगे आना चाहते हैं। चलिए देख लेते हैं कुछ और उनकी feelings या रिसेंट फ्यूचर में कोई एक्शन। सेवन ऑफ पेंटिकल्स बहुत लंबे समय से आपके बारे में सोच रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स है, love करते हैं आपसे। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ सॉर्ड्स, तो कुछ समय जो है वो समय देना चाहते हैं अपने आप को। हो सकता है कि जैसे मैंने कहा टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, या तो वर्कोहॉलिक पर्सन है, या फिर जैसे मैंने कहा कि बड़ा सोच विचार कर रहे हैं कि ऐसी फीलिंग सिर्फ मेरे में ही है या किसी और में भी है, सामने वाले में है भी या नहीं है। तो उस चीज़ को वो पहले टेस्ट करना चाहते हैं और उसके बाद जो है वो आपकी तरफ आना चाहते हैं। तो इस तरीके की एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स क्या करना चाहते हैं। हैंगमैन आपके ऊपर स्टक है। नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ सॉर्ड्स और नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ पेंटिकल्स। इसको मैं क्लैरिफाई कर लेती हूँ कि टेन ऑफ सोर्ड्स क्यों आया है? हम्म, आपको एक एम्प्रेस की तरीके से वो देखते हैं, तो उन्हें ऐसा लगता है कि आप उन्हें क्यों चूज करोगे। वही चीज़ आ रही है बार बार कि वो ऐसा सोचते हैं कि मैं तो इतना कुछ सोच रहा हूँ या सोच रही हूँ, लेकिन सामने वाले के मन में भी ये सब है भी या नहीं। तो वो जो है मैजिशियन आपको मैनिफेस्ट करना चाहते हैं अपनी लाइफ में, और थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है आपके साथ वर्किंग प्लेस पे भी जो है, जहाँ पे भी काम कर रहे हो या जहाँ पे भी जाते हो या कुछ भी जो आप दोनों का एक कॉमन ग्राउंड हो जहाँ पर आप लोग मिलते हो, चाहे वो जिम हो चाहे वो कोई और ही जगह क्यों ना हो, लेकिन वहाँ पर जो है आपसे बातचीत करके आपके मन को भांपने की ज़रूर कोशिश करेंगे कि आपके मन में किस तरीके की एनर्जी है, क्योंकि चेरियट है वो आपकी तरफ आना चाहते हैं और नेक्स्ट आ रहा तोल रहे हैं, टू ऑफ पेंटिकल्स है, ये वाली सिचुएशन में लूँ या ये वाली सिचुएशन में लूँ, तो इस तरीके की एनर्जी है। डिसीजन बनाना है, लेकिन ये मत सोचो कि उनके मन में romanticfeelings नहीं है, ऐसा कोई डाउट ही नहीं है। romanticfeelings हैं, डीपर feelings हैं। आपको वो तोलना चाहते हैं कि आप भी एक्चुअली में फील करते भी हो या नहीं, क्योंकि उनको यही चीज़ है कि कहीं मेरी रेप्यूटेशन या मेरा पोपट ना हो जाए, ठीक है, और कुछ हद तक ठीक भी है। तो इस तरीके की सिचुएशन है। चलिए देख लेते हैं उनकी तरफ से लव कार्ड, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं या किस तरीके के थॉट्स रखते हैं आपके लिए। पहला ये आया है, नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए, एक सेकेंड इसको शफल कर लेती हूँ सही तरीके से, चार पांच कार्ड्स आ रहे हैं। हम्म, एक और लेना चाहती हूँ। हम्म, तो ये जो है कार्ड्स आपके लिए आए हैं, देख लेते हैं। New beginning, a new adventure awaits, embrace it and live your dreams passionately. तो वो जो है इस तरीके से सोचते हैं आपके लिए। नेक्स्ट आ रहा है, it is important right now to take a step back and spend some time alone instead of placing your focus on one another. Now is the time to give to yourself. तो वो जो है अपने आप को भी टाइम देना चाहते हैं, आपको भी टाइम देना चाहते हैं कि स्टेप्स जो है वो ले सके, और अगर कुछ ऐसा लगता है तो स्टेप्स जो है वो पीछे भी ले सके। तो फोकस कर रहे हैं आपके स्वभाव पर, आपके जेस्चर्स पर कि आप उनको कैसे जो है वो ट्रीट करते हो। नेक्स्ट आ रहा है, criticising one another will only lead to further unhappiness, love and accept each other as you are and your relationship will magically transform. तो यहाँ पे रिलेशनशिप जो है वो मैजिकली ट्रांसफॉर्म होने वाला है और आप लोग जो है एक दूसरे की तरफ आगे बढ़ोगे। तो चलिए देख लेते हैं ऑरेकल कार्ड्स। फॉरगिवनेस आ रहा है, इंस्पिरेशन आ रहा है। तो फॉरगिवनेस जो है या तो उन्हें अपने आप को फॉरगिव करने की जरूरत है या वो किसी और से जो है जो भी उनका चाइल्डहुड या जितना ज़्यादा वो ओवर थिंकिंग कर रहे हैं तो वो चीज़ हो सकती है, या आपको किसी को फॉरगिव करने की ज़रूरत है, इस तरीके की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है इंस्पिरेशन। तो आपको वो इंस्पायर करते हैं, आपको जो है आपकी एक इंस्पिरेशनल एनर्जी है, इस वजह से भी वो जो है आपको love करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है सेल्फ रिस्पेक्ट। आप अपने सेल्फ रिस्पेक्ट में बहुत ज़्यादा जो है स्टक फील करते हो, या कह सकते हैं कि सेल्फ रिस्पेक्ट वाले इंसान हो, तो किसी से ऐसे ही जो है आ, नहीं आने देना चाहोगे। नेक्स्ट आ रहा है ड्रीम्स, आप अपने ड्रीम्स को फुलफिल कर रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है अबंडेंस, आपके लायक बनना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है हिडन ट्रुथ, अभी तक सब कुछ हिडन रखा है इस इंसान ने, क्रश ने जो है वो आपकी तरफ यही बताना चाहते हैं कि वो डीपली फील करते हैं। और नेक्स्ट आ रहा है ग्रीविंग, तो कोई इंसान रो रहा है, ये भी हो सकता है कि ये जो एक्स एनर्जी आ रही है फॉरगिवनेस और ग्रीविंग, तो कोई इंसान जो है जिसने आपके साथ धोखाधड़ी की हो या इस इंसान के साथ धोखाधड़ी की है, दोनों ही सिचुएशन हो सकती है। वो जो है फॉरगिवनेस मांगना चाहते हैं और आपको अपनी लाइफ में लेकर आना चाहते हैं, लेकिन आप जो है अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुके हैं। एक और लिख लेती हूँ, ट्रस्ट। तो यहाँ पे ट्रस्ट जो है आपके क्रश जो है वो आप पे कर रहे हैं और आप पे करना चाहते हैं और आप भी जो है उन पे कर रहे हो। तो ये सब चीज़ें भी जो है कोई आपका एक्स पार्टनर देख रहा है, हालांकि सबसे रेजोनेट नहीं करेगा, आप एक्स पार्टनर कोई नहीं रहा है, हिस्ट्री नहीं रही है, तो बहुत अच्छी बात है, आपसे वो चीज़ें रेजोनेट नहीं करती, क्योंकि फॉरगिवनेस और ग्रीविंग जो है कोई इंसान जो है वो देख रहा है कि आप जो है अपनी लाइफ में मूव ऑन हो चुके हो, तो इस वजह से वो रो रहा है, ठीक है। तो ऐसी एनर्जी आई है, मैंने आपको बता दी है, हो सकता है रेजोनेट करे, हो सकता है ना भी रेजोनेट करे। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पे फिश आई है, प्रॉस्पेरिटी है, यहाँ पे नेक्स्ट आ रहा है मून आया है, पाइसिस एनर्जी है, और नेक्स्ट आ रहा है एफिल टावर आया है, पेरिस की सिचुएशन है। तो यहाँ पे ट्रैवल करने की इच्छा होगी, या ये कह सकते हैं कि आप दोनों में एक अच्छी बॉन्डिंग जो है वो क्रिएट करना चाहते हैं, आपके साथ एक क्वालिटी टाइम को स्पेंड करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एंकर आया है, तो एंकर जो है स्टेबिलिटी को, सिक्योरिटी को दिखाता है, तो उसी तरीके की चीज़ें वो सोचते हैं आपके क्रश। चलिए देख लेते हैं उनकी तरफ से कुछ लव सॉन्ग आपके लिए। तो पहला आ रहा है आपके लिए, वो जो है इस तरीके से सोचते हैं, जाने दे आतिफ असलम का। तो देख लेना कौन सा गाना है, किस तरीके का गाना है, क्या feelings हैं। नेक्स्ट आ रहा है तुझ में रब दिखता है, तो इस तरीके की चीज़ें सोचते हैं। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए हमराह। नेक्स्ट है तेरे संग यारा, रुस्तम मूवी का है। नेक्स्ट आ रहा तेरा चेहरा, अदनान सामी का है ये। और नेक्स्ट आ रहा है ये हसी वादियाँ, तो ये जो है ए आर रहमान का रोज़ा फिल्म का गाना है। तो इस तरीके के feelings वो रखते हैं आपके लिए। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.